Good morning and welcome back to channel student. तो आज का वीडियो जो है हम लोगों का वो क्लास टेंथ का, देखिए टेंथ का जो मैथ बुक है और मैथ बुक का NCERT, NCERT में बहुत सारी बदलाव हुई, उससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया, ठीक है, कि NCERT में क्या-क्या चैप्टर को किस क्लास में किस चैप्टर को रिड्यूस किया गया। जैसे कि टेंथ क्लास में कुछ कुछ बुक में हटा दिया गया है कि ये चैप्टर नहीं पढ़ना है, तो उससे से रिलेटेड ये वीडियो है। तो इस वीडियो को सबसे पहले आप अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी देख लें और उन लोगों को भी जानकारी मिल जाए, ठीक है। क्योंकि आप लोग अब क्लास टेंथ में एंटर कर चुके हैं नाइन्थ वाले, तो आप लोग चाहे जिस भी बोर्ड के हो, ऑल ओवर इंडिया में जो NCERT बुक को फॉलो करते हैं, जहाँ पे भी NCERT बुक फॉलो होता है, उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो आप लोग देखिए कि किस चैप्टर, कौन सा मतलब जो है आपका मैथ बुक में कौन-कौन सा चैप्टर पढ़ना है और कौन-कौन सा छोड़ना है। तो मैंने आपको अच्छे से समझाने के लिए पुराना बुक लिया है, ठीक है। आप लोग कीजिए कुछ नहीं, जिनके पास पुराना बुक है वो लेकर के बैठ जाइए। बस पुराना बुक में मैं जहाँ जहाँ बता रहा हूँ उसको काट दीजिए, बस उतना ही काफ़ी है। जैसे देखिएगा पुराना बुक में ही क्या है, हालांकि इसका नया वाला आया हुआ है, आप उसको NCERT ऐप पे भी देख सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग कोई कन्फ्यूजन हो, दिक्कत हो, इसी कारण से मैं इस तरह से डायरेक्ट दे दिया हूँ। तो देखिए सबसे पहले जैसे फर्स्ट चैप्टर है वास्तविक संख्या, तो वास्तविक संख्या में ये जो भूमिका है ये हम लोग को पढ़ना है। सेकंड नंबर जो आता है यूक्लिड विभाजन परिमेय का, इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। 1.3 अंक गणित के आधारभूत परिमेय पढ़ना है। 1.4 अपरिमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण, ये भी पढ़ना है। और परिमेय संख्याओं और उनके दशमलव प्रसार का पुनर्भ्रमण यानी कि 1.5 नहीं पढ़ना है, बाकी 1.6 रहेगा। उसके बाद जब आप सेकंड चैप्टर में एंटर करते हैं बहुपद, तो बहुपद में देखिए 2.1 भूमिका पढ़ना है, 2.2 बहुपद के शून्य का ज्यामितीय अर्थ भी पढ़ना है, 2.3 किसी बहुपद के शून्य और गुणांकों में संबंध भी पढ़ना है, ठीक है। वही अल्फा प्लस बीटा जो फॉर्मूला पढ़ते हैं, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा वाला, ठीक है। फिर 2.4 जो है बहुपद के लिए विभाजन एल्गोरिदम, ये नहीं पढ़ना है, बाकी सारांश पढ़ लीजिएगा। उसके बाद थर्ड चैप्टर हम लोग आते हैं, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण है। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण में 3.1 भूमिका पढ़ेंगे हम लोग, 3.2 को नहीं पढ़ेंगे, 3.3 पढ़ेंगे रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफी विधि से हल, और 3.4 भी हम लोगों को पढ़ लेना है, एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करना, ये 3.4 पढ़ना है। 3.4.1 यानी कि प्रस्थापन, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि, ये दोनों पढ़ना है। बस ब्रज गुणनखंड विधि आप लोगों को नहीं पढ़ना है अब से। उसके बाद दो चर वाले रैखिक समीकरण के युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरण 3.5 भी नहीं पढ़ना है और सारांश पढ़ लीजिएगा। देखिए वीडियो काफ़ी आप लोग के लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है।
चलिए, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो टेंथ क्लास, नाइन्थ क्लास, चाहे जिस भी बोर्ड के हो, उससे रिलेटेड मैं इन्फॉर्मेशन वीडियो भी मतलब इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ आप लोगों को। साथ ही मैं क्लास टेंथ का सब्जेक्ट भी पढ़ाता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे प्लेलिस्ट में जा करके मेरे वीडियोस में देख सकते हैं। वहाँ पर मैं क्लास टेंथ का मैथ, साइंस, इंग्लिश, हिंदी जो भी सब्जेक्ट है लगभग वो भी पढ़ा रहा हूँ, नाइन्थ क्लास का ही पढ़ाया हूँ, तो आप वहाँ से देखिए और ठीक है तैयारी कीजिए बढ़िया से। चैप्टर फोर में जो है आपका फोर पॉइंट वन पढ़ना है, फोर पॉइंट टू पढ़ना है, फोर पॉइंट थ्री पढ़ना है। फोर पॉइंट फोर जो है द्विघात समीकरण का पूर्व वर्ग बनाकर हल, ये नहीं पढ़ना है। उसके बाद फोर पॉइंट फाइव पढ़ना है और फोर पॉइंट सिक्स पढ़ना है, जो सारांश है। सारांश में देखिए कुछ होता नहीं है, लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दे दिया जाता है, कुछ कुछ फार्मूला दे दिया जाता है, उसको पढ़ना होता है। उसके बाद फिफ्थ चैप्टर जो समांतर श्रेणी है, समांतर श्रेणी में कोई बदलाव नहीं, आपको फाइव पॉइंट वन से फाइव पॉइंट फाइव ये पूरा पढ़ना है, ठीक है। समांतर श्रेणी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है एक्चुअली, किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम में आपका अच्छा खासा क्वेश्चन इससे भी रहता है। उसके बाद त्रिभुज जब आप पढ़िएगा तो त्रिभुज में आपका देखिए सिक्स पॉइंट वन पढ़ना है, सिक्स पॉइंट टू पढ़ना है, सिक्स पॉइंट थ्री पढ़ना है, सिक्स पॉइंट फोर पढ़ना है, पर सिक्स पॉइंट फाइव नहीं पढ़ना है, सिक्स पॉइंट सिक्स नहीं पढ़ना है, समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल और पाइथागोरस प्रमेय को नहीं पढ़ना है और सिक्स पॉइंट सेवन पढ़ना है। उसके बाद आगे आ जाइए तो सेवन चैप्टर आपको सेवन चैप्टर में भी सिर्फ एक चीज़ हट रहा है, बाकी भूमिका जो है वो पढ़ना है, सेवन पॉइंट वन, सेवन पॉइंट टू, दूरी सूत्र और विभाजन सूत्र सेवन पॉइंट थ्री पढ़ना है। उसके बाद जो है सेवन पॉइंट फोर त्रिभुज का क्षेत्रफल ये नहीं पढ़ना है, बाकी सारांश पढ़ सकते हैं। अब त्रिकोणमिति का परिचय, त्रिकोणमिति का परिचय जो एट चैप्टर है, तो एट चैप्टर में देखिए एट पॉइंट वन पढ़ना है, एट पॉइंट टू पढ़ना है, एट पॉइंट थ्री पढ़ना है। बस आपको एट पॉइंट फोर जो है पूरा कोनों के त्रिकोणमिति अनुपात ये आप लोगों को नहीं पढ़ना है। और फिर एट पॉइंट फाइव त्रिकोणमिति सर्वसमिका है वो पढ़ना है, और एट पॉइंट सिक्स जो है सारांश वो भी पढ़ना है। इसका भी मैं एक सेपरेटेड वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग उसमें देखिएगा। त्रिकोणमिति मैथ का प्लेलिस्ट बना हुआ है क्लास टेंथ मैथ, उसमें आप देखिए बहुत ही आसान तरीका से मैं ये त्रिकोणमिति को पढ़ाया हूँ आप लोगों को। और उसके बाद नाइन चैप्टर जो है त्रिकोणमिति कुछ अनुप्रयोग, तो इसमें आपका सिर्फ नाइन पॉइंट टू ऊंचाई और दूरी, हाइट एंड डिस्टेंस, बस यही आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आप टेन चैप्टर आइए, टेन चैप्टर में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं है वृत्त में, वृत्त आप लोगों को पूरा पढ़ना है, भूमिका, वृत्त की स्पर्श रेखा जो भी टेन पॉइंट थ्री और फोर सारा पढ़ना है। इलेवन चैप्टर देखिए, इलेवन चैप्टर पूरी तरह से ही हटा दिया गया है, ये आपका इलेवन चैप्टर पढ़ना ही नहीं है आपको, ठीक है। इलेवन चैप्टर को पूरा तरह से हटा दिया गया है। उसके बाद ट्वेल्थ चैप्टर में आ जाइए, ट्वेल्थ में भी फर्स्ट जो भूमिका ट्वेल्व पॉइंट वन वो नहीं पढ़ना है, ट्वेल्व पॉइंट टू भी नहीं पढ़ना है, सिर्फ ट्वेल्व पॉइंट थ्री जो है त्रिज्यखंड और वृत्तखंड का क्षेत्रफल है ना, बहुत आसान है, थीटा अपॉन तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर है ना, और सिंपल सा फॉर्मूला से ही मैथ बन जाएगा, तो बस यही पढ़ना है ट्वेल्व पॉइंट थ्री। अब ट्वेल्व पॉइंट फोर में भी आइए तो ट्वेल्व पॉइंट फोर मतलब फोर तो पढ़ना ही नहीं है, फाइव पढ़ना है। उसके बाद थर्टीन चैप्टर में जब आइएगा पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन, तो इसमें three point one two three ही पढ़ना है, यानी आप वन को हटा ही दीजिए तो थ्री पॉइंट टू और थ्री पॉइंट थ्री ही पढ़ना है। ठोस ठोस के एक संयोजन का पृष्ठ क्षेत्रफल और ठोस के एक संयोजन का आयतन, यानी पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन जितना भी तरह का ठोस आकृति होता है उसी का। बाकी ये जो शंकु का चिन्ह को हटा दिया गया है और ठोस का एक दूसरे में रूपांतरण इसको भी हटा दिया गया है। अब आ जाइए आपका फोर्टीन चैप्टर जो है, सांख्यिकी, तो सांख्यिकी में आपको 14.1 2 3 4 तक पढ़ना है, 5 को नहीं पढ़ना है, ठीक है। ये जो संचय बारंबारता का आलेखीय निरूपण, निरूपण है वो नहीं पढ़ना और सारांश पढ़ना है बस। 12.4 मतलब 14.1 2 3 4 और ये 14.6 इतने ही पढ़ना है बस। इसमें भी क्या है, माध्य, बहुलक और माध्यक, यही तीन तो आप लोगों को पढ़ना है, तो कोई बड़ा बात नहीं है, ये भी हो जाएगा। 15 नंबर चैप्टर देखिए, 15 में ये सिर्फ भूमिका हट गया है प्रायिकता का, और सिर्फ प्रायिकता एक सैद्धांतिक दृष्टिकोण भी पढ़ना है, समझिए। तो प्रायिकता में जो भी क्वेश्चन आता था वो आपको पढ़ना ही है, तो ये और सारांश जो है इसका। तो इस तरह से आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ है और ये आप लोगों के लिए तो खुश हो रहे होंगे कि इतना चीज़ तो हट ही गया, जो जो डिफ़िकल्ट चीज़ था वो सब चीज़ों को हटा दिया गया है, बस यही कुल मिलाकर के बात है। क्योंकि ये सब जो चैप्टर है शंकु का छिन्नक, ये दोनों थोड़ा बहुत डिफ़िकल्ट है, है ना, तो ये सब हटा दिया गया। बाकी बनिए बनाइए पढ़िए तो फिर कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं होता है, ठीक है। तो इस तरह से मैथ का मैंने बता दिया। इसके बाद अदर सब्जेक्ट में भी है, साइंस है, इंग्लिश है, सब सब्जेक्ट में इस तरह से रिड्यूस हुआ है। तो वो मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, तो आपको एंड स्क्रीन पर मैं यहाँ पर शो कर दूँगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा, या आई बटन पे भी मैं आपको यहाँ पे शो कर दूंगा, वहाँ से भी देख लीजिएगा, से आप लोगों को पता चल जाएगा क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। बाकी इसको डिटेल में देखना चाहते हैं तो NCERT का ऐप भी है, NCERT का ऐप में आप प्रॉपर अभी नया आया होगा 2023, है ना, ऐसे करके आप बुक सर्च कीजिएगा 2023 और 24 न्यू सेशन का बुक है, उसमें पड़ा हुआ आप उसमें देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।